अहस सरोकार अहस साथ बदसलू की आलाधिकारी और पुलिस बनी मुखदर्शब दिली के चिडिया घर की सबसे उग्रदरा सफेद बागिन का हुआ निधर देवरिया में प्रधान ने चलवाया बुल्डोसर कई घर हुए दवस्त नमस्कार मैं हूं मयूरी सिर्वास्तव आप देख रहे हैं प्राइम टीवी वक्त हो गया है उत्तर प्रदेश के बड़ी ख़वरों का राय बरेली में पुलिस ने कॉंग्रेस दफ्तर को छावनी में तबदिल कर दिया है यहां कॉंग्रेस मुख्याले तिलग भवन को पुलिस ने चार ओर से बैरिकेट लगा दिया है दरसल कॉंग्रेसी, LIC और राश्ट्री कृत बैंकों का पैसा आडानी समू को अवैदरूप से दिये जाने का आरोप लगा कर डियम को ग्यापन देना चाहते हैं आपको बता दें कि कॉंग्रेसी, LIC और पंजाब नेशनल बैंको होते हुए कलेक्ट रेट जाना चाहते हैं पुलिस ने कानुन बिवस्था का हवाला दे कर कॉंग्रेसीों को दफ्तर के भीतर ही नजर बंद कर दिया है जिसने कॉंग्रेसी डियम कार्याले पर धरने पर बैठे हैं सानी समुगा म HEYfon में फरीदाबाद के सूरजकुंद में चल रहे 36 अंतराष्टी सूरजकुंद मेले में हरियाना टूरिजम विभाग और पुलिस के द्वारा की जा रही लापरवाही की चलते मीडिया कर्मियों को कवरिच के दौरा ना केवल भारी परशानियों का सामना करना पड़ा बलकि पुलिस ने मीडिया कर्मियों के सांध धक्का मुक्की की इस दौरान मौझूद आला अधिकारी मूख दर्शक बनकर देखते रहे अधर शर्मा मेडिया से मानवतकर करन मेग जीन है मेरी और रियानी चौपाल पर जो दोगाय का आई थी प्रांजल दहिया और एक विवस्ता कि अगर हम बात करें तो विवस्ता तो नामात की भी नहीं है सब्सक्राइत है और जो बाहर के लोगे मीडिया से जेनर्थारित की गई है उसजगे के अंदर बाहर के लोग और पुलिस के स्टाप लोग जआदा बहरे पड़े हैं और मीडिया वालों के साथ बहुत जाज़ा पंब शलूकी की गई है और यह एक बड़ा निंदनी आ है बदहाली इतने बदिंद्द जामी आज हालत यह रही कि मीडिया कर्मी और लोग संपर विवाग के जितने अधिक डिप्यार ऑफिस कर्मचारी हैं वह बाहर और पुलिस वालों को पुरा कब जाता आज मीडिया उसमें गैलरी में और अंदर लोग शराप पी के पहुंचे वह है जो मीडिया के लिए चांद uniqueness स्फानर रखोर ही नाइट से ओन भी में मृटर आ जाती है क्या आईपी में पीकर जाती तब तो मानते क्या हैं पुलिस अगर उनको रोग ने सकती, पुलिस पब्लिक को नी रोग सकती, तो पब्लिक का क्या फाइज़ा थे? इस खबर पर हमारे समवादाता मनोज हम से जुड़ेंगे मनोज फरीदाबाद के सूरजकुन मेले में मीडिया कर्मियों के साथ बदसलूकी की घटना सामने आई है क्या कुछ पूरा मामला है जी देखी मैं बता दू कि जो सुर्जकुन मेले लगा हुआ है यह इस्वा अंतराष्टे मिला है इस मेले को अंतराष्टे बनाने में पईदवाद की लोकल मीडिया की अहन को मिका रही है आज से नहीं लोग 30 साल भी से जो मेले को कवर करते आ रहे हैं वता देखी कल मेले का ख़ज जाने में बनाए गई गई है वहाँ पर मेले को बनाए गए अधर करें अंदर में जान रहे हैं तो उसके पूछल दाएट के साथ और भाई संचाव पूल अंदर बाई जेले पिलिस करमी बलकि आम लोग बनाते भी ज़िए पुलिस कर्मी अपनी दूती को भूल कर के वो प्राइचल दहिया को अपने मुवाइल में पैमरा में स्केड करने मजुद इसके सिकायट वहां पर प्रशाशी अधिकारी जो की प्रशाशी से अधिकारी को बीद्या मौजूत बुलंद शहर में गौकशी की घट्नाव में शामिल मकसूत की लाखों की संपत्ति कुर्क की गई आपको बता दें की कारवाई गैंग्स्टर एक्ट के तहत की गई पुलिस ने गूलावटी में डीम के आदेश पर गौकस मकसूत के माकान को कुर्क किया था अब गैंग्स्टर कोर्ट ने डीम की आदेश को सही मानते ये थाना गुलावटी का एक शातिर गोकश था जिसके विरुद गैंग्स्टर एक्ट पंजिकृत किया गया था और उसी के क्रम में उसकी अवैद अर्जित संपत्ती को जिलादिकारी महोदय द्वारा कुर्ख किया गया था इस कुर्की आदेश के उपरांत गैंग्स्टर कोर्ट में जो हमारा अभियोजन पक्ष है उन्होंने ये मान्य न्याले से अपील की थी कि ये जो अवैद अर्जित संपत्ती है इसको सरकार के पक्ष में निर्नित किया जाए इसी के क्रम में आज एडीजे गैंग्स्टर कोर् हमारा उसमें एक मिस्टर मक्सूद थे जो गौकसी के अनेक मुकदमों में वांशित थे और उनके विरुद गैंग्स्टर एक प्लागू हुआ था संपत्ती उनकी जितनी भी थी अपराद के बाद की थी एक मकान था लगवग 9,18,000 रुपय का उसकी कुर्की के लिए 14 एक गैंगेस्टर अधिनियव के तहट मेरे नियाले में आया था समस्त साक्षों का संकलन करने के बाद पूरी जाच परताल कराने के बाद मैं मैंने यह पाया था कि यह मकान जो है अपराद करने के बाद जो संपत्ति उसने अर्जित की थी उससे खरीदा गया था उसको हमने फ भरी हुई बस सड़क के डिवाइडर से जा टक्राई और हादसा हो गया इस हादसे के बाद यात्रियों में चुक पुकार मच गई वहीं इस्थानी लोगों की मदद से घायलों को पुलिस ने हॉस्पिटल में भरती कराया है जहां कई घायल हो गये यह जो पेशेंट है आपकी कौन है मेरी वाई क्या नाम इनका क्या हुआ है बस एक्षिजेंट कर गई थी उसी में हाथ हाथ बिल्कुल अलग हो गया है और सीने में भी चोट बताई जा रही है कहां के रहने वाली हैं मैं 45 नोड़ा सब्सक्राइब जा कहा रही थे आप अब से नोड़ा से गया था राम गाट गंगाजी अच्छा नाम नगर या गंगाजी असनान करके किस त्राइम खास आई क्या नाम आपको सुमंतिवारी कहां के रहने वाली है तो यह बस एक्सिदेंट जो आपके साथ हुआ है तो आपकी कहां कहां चोट है देवरिया में रहने वाले लोगों ने जिला अधिकारी कारयाले पहुचकर भूमी पर अवे अतिक्रमण हटाने की मांग की है आपको बता दें कि पीडित पक्ष का आरोप है कि गाओं के ग्राम प्रधान की दबंगई से जैसे भी लगवाकर माकान एवं रोड को ध्वस्त कर दिया गया साथ ही साथ पुलिस प्रिशासन की मिली भगत से पुलिस दबंगों पर कारवा प्राइक करने से ही चक रही है कि अब लोग 16 तरीकी घटना है जिसमें साथ बज़े रात को परदान अपने पचास लोग अग्या सहित लेकर आया था उसमें इन लोग का देवाल और पूरी नलोग संपति नश्ट कर डाला और ठंकी से लेकर चार दिवारियों जिसमें कोट युई इसमें कोई विकरवाई नहीं पूली स्थाना इन लोग पृत ही मोकदमा क कर दिया लों लोग सरह कोंपे चलान वी रजर ईया है जिसमें जमीन के नाम पे आगे बीजमीन दोग मैं ूपिछी चुक्य आ바 जान परदान है गाहों कर लेका पाईसा तेकर ले लेवा ताय किन ले ले वा जमीन है तो बताये हम आगे हम आगे देले ही हैं करवधी जाजवा टोला थाना भलुवनी है परधान ने आया था दुवार पर पचास लोगों को लेकर जेस्वी के साथ सारा देवाल गिरा दिया साथ बजे राती को बदमास के साथ आया है थाने पर फोन किये थे कोई सुनमाई नहीं है आप क्या शाहती है अभी धन्वाद क्या शाहती है यहां क्यों आई यहां सब कर्या लेते कोई अन्याय के लिए उत्यप्रदेश की खबरों में इतना है देज़ुन्या की तमाम खबरों के लिए बने रहे प्राइम टीवी के साथ नमस्कार आप देख रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस सरोकार